मोदी जी ने 2014 में ही लिया और मुझे कहते हुए आनंद है कि 8 साल में ढेर सारे सुधार किए भी गए हैं। आज बहुत सारे लोगों के यहाँ अलग अलग प्रकार के पुरस्कार भी मिलने वाले हैं। राष्ट्रीय खनिज पुरस्कार भी यहाँ दिया जाएगा। MTS के 3 मॉड्यूल का भी प्रारंभ होने वाला है। यहाँ पर जिला खनिज फाउंडेशन न्यास का जो जिले अच्छा प्रदर्शन करे इनका भी एक्नॉलेजमेंट किया जाएगा। एक बहुत अच्छी प्रदर्शनी बार मैं देख कर आया, बहुत अच्छी प्रदर्शनी लगाई गई है। और ये भी जरूरी है कि जो काम करते हैं उसका एक्नॉलेजमेंट सरकार की ओर से होता है तो दूसरों को काम करने की प्रेरणा भी मिलती है और जिन्होंने अच्छा काम किया उसकी हौसला अफजाई भी होती है। तो आज जिन लोगों को अवार्ड मिलने वाले हैं, मैं उन सबको एडवांस में बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं, क्योंकि अवार्ड देने का काम मेरे भाषण के बाद में रखा है। मित्रों, हम सब खनिज क्षेत्र से जुड़े हुए लोग हैं। हमने एक बात हमेशा याद रखनी चाहिए कि खनिज क्षयशील संसाधन है। एक बार आपने इसको जमीन से निकाल दिया, बाद में वो बचता नहीं है। और मैं इतिहास का विद्यार्थी हूं, ढेर सारे ढेर सारे साम्राज्यों के पतन का कारण खनिज का उचित उपयोग न होना था। रोमन साम्राज्य के पतन के अनेक कारण थे, परंतु मुख्य कारण जो इतिहास के विद्यार्थी ढूंढ कर निकाले हैं वो ये है कि इनके खनिज संसाधन क्षीण हो गए थे। जितना भी लोहा इतने बड़े रोमन साम्राज्य में था, उन्होंने 100 साल पहले इसको बाहर निकाल दिया था। उसके बाद में धीरे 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 वीरान, उजाड़ और परित्यक्त नगर में रोमन साम्राज्य बदलता गया। इलियट झील को भी हम Karnataka की जानते ही हैं, मैं इसके बारे में ज्यादा कहना नहीं चाहता, परंतु हमने भी इसके प्रति जागरूकता रखनी पड़ेगी। इसके प्रति जागरूकता रखते हुए हमने विकास में खनिज का संतुलित उपयोग करना पड़ेगा। मैं नहीं कहता कि खनिज कम स्पीड से निकालो, अरे भाई जितना दम है उतना निकालो, कोई रोकने वाला नहीं है, सरकार पीठ थपथपाएगी। परंतु इसका उपयोग का अंतिम चेन देश के अंदर निर्मित करना चाहिए। खनिज का कच्चा माल ही एक्सपोर्ट करने से देश को कोई फायदा नहीं होगा, इसका उपयोग यहीं पर होना चाहिए। इसका उपयोग करने वाली सारी की सारी औद्योगिक इकाइयां यहीं पर लगनी चाहिए और दुनिया भर में जो अंतिम प्रोडक्ट जाता है वो अंतिम प्रोडक्ट यहां से बनकर दुनिया के बाजार में जाना चाहिए। और आप चिंता मत करिए, इसके लिए पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर मोदी जी के नेतृत्व में भारत सरकार ने तैयार किया है। मैं आपको यही कहने आया हूं कि आपका काम खनन करना सिर्फ नहीं है, आपको भी बड़ा बनना है, देश को भी बड़ा बनाना है, आगे की चेन को भी आप आगे लेते जाइए। ये खनिज का उपयोग कौन करता है, वो हम करने की दिशा में आगे बढ़े और अंतिम प्रोडक्ट तक की पूरी प्रोडक्शन चेन भारत के अंदर ही बने और भारत से समग्र विश्व में जाने के लिए एक रास्ता। खनिज के उत्खनन को कम करने की जरूरत नहीं है, खनिज के उत्खनन को बढ़ाने के साथ साथ इसके उपयोग को मल्टी डायमेंशनल बनाने की जरूरत है। इसके उपयोग की ऑप्टिमम कॉस्ट इस देश के खजाने में लाने की जरूरत है और वो करने का काम आपका है। सरकार ने ढेर सारी सुविधाएं इसके लिए की। मैं कोयले का ही हिसाब बात करना चाहता हूं। ढेर सारा कोयला होने के बावजूद भी दुनिया के सबसे बड़े कोल इंपोर्टर में से एक हम हुआ करते थे। मैं आज बहुत फख्र के साथ कह सकता हूं, मेरे मित्र प्रहलाद जोशी के नेतृत्व में कोयले की आयात को हम कम से कम करने में सफल रहे हैं और कोयले के खर्च को, कोयले के व्यय को बढ़ाने में ऑप्टिमम लेवल पर हम पहुंचे हैं। बहुत अच्छा साइन है देश की इकोनॉमी के लिए। कोयला क्षेत्र कुछ समय के पहले कैप्टिव और नॉन कैप्टिव की जाल में उलझा हुआ था, हमने उसको सरल कर दिया। खनन क्षेत्र के उद्योगों को कंपटीशन से बाहर रखा गया था, हमने नीतियां ऐसी बनाई जिससे अब इसमें कंपटीशन का तत्व आया है। अलॉटमेंट को पारदर्शी करने का काम हमने किया है। कोल सेक्टर के अंदर और खनन सेक्टर के अंदर भारी इन्वेस्टमेंट भी आया है। इसकी एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए अभी जैसे इन्होंने कहा कि हमने इसको रॉयल्टी कम कर कर इसको जोड़ने के लिए भी कहा, साथ साथ खनन 80% से कम कैपेसिटी पर आप चला नहीं सकते, मर्यादा भी आप पर डाली। आपको मर्यादा शायद लगती होगी, परंतु इससे फायदा तो अंततोगत्वा आपका है। इतने ही खर्चे में अगर 80% से ज्यादा खनन आप करते हो तो अपनी कंपनी का ही फायदा है। और ये सारी चीजों को नीतियों के तहत हमने बदला है और नीतियों के तहत पावर प्लांट की जगह बदलकर ट्रांसमिशन के लिए बहुत सारी सुविधा खड़ी करने का काम भी भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने किया। मित्रों, जिस कॉल लिंकेज की बात कोई सोच नहीं सकता था, इसको हमने कर कर दिखाया है। और टेक्नोलॉजी के लिए कॉल सेक्टर को ढेर सारे नए नए आयामों में खोलने का काम भी हमने किया है। खनन और खनिज सेक्टर के बिना आत्मनिर्भर भारत संभव नहीं है। भारत को अगर आत्मनिर्भर बनाना है तो कोयला और खनन क्षेत्र के सुधार और कोयला और खनन क्षेत्र की आत्मनिर्भरता इसकी बेसिक कंडीशन है। और वो अगर हम अच्छे से करते हैं तो आत्मनिर्भरता के कई सीढ़ियां हम एक साथ चढ़कर आगे बढ़ते हैं।